नमस्कार दोस्तों ये सवाल है इसको जानना चाहें है पूरे विडियो को देखिए आठ कनाल बराबर एक एककर होता है इसको कर्वर्ट करके बताने के लिए पूछा गया है आठ कनाल बराबर एक एककर होता है ठीक और बीस मारला बराबर एक कनाल एक मारला यहां पर एक मारला बराबर 272.25 फीट होता है इसका पलाट हो जाता है एक मारला बराबर 16.5 गुड़े 16.5 बराबर 272.25 यह इसका पलाट है 16.5 फूट इसकी लंबाई चोड़ाई है दोस्तों इस तरफ से एक मारला का पलाट है अब यहां एक कनाल बराबर 20 मारला है तो एक कनाल बराबर 20 गुड़े 272.25 इसके बराबर हो जाएगा पांच हजार चारसो पैंतालीस वर्ग फूट केल्कुलेट कर लिजेगा अब इतना होता है दोस्तों एक कनाल बराबर 5445 वर्ग फूट अब कहा रहा है आठ कनाल बराबर एक एककार पांच हजार चारसो पैंतालीस वर्ग फूट को आठ से गुड़ा कर देजे पांच हजार चारसो पैंतालीस वर्ग फिट को आठ से गुड़ा करेंगे इसके बाद फिट में निकलेगा फिर गज में निकारेंगे दोते हैं तो बराबर हो जाता है तिरालीस हजार पांच सो साथ इसक्वायर फूट एक एकड़ बराबर इतना स्क्वायर फूट होता है दोस्तों एक एकड़ बराबर इतना स्क्वायर फूट है और हम जानते हैं दोस्तों इस्टेंडर्ट एक एकड़ बराबर एक एकड़ बराबर 4844 square गज होता है तो हमको इतने लाना है इसको इसलिए हम एक वर्ग गज एक वर्ग गज बराबर 9 square हमने बताया है पिछला वीडियो देख लिजेगा ये 9 है 9 square foot एक वर्ग गज बराबर तो हमे 43,560 भागे 9 कर दिजे इसके बराबर करने पर ये 4844 square गज आया दोस्तों एक एक कर बराबर तो इस तरह से कनवर्ट करना बहुत ही इजी है एक एक कर बराबर निकल आया है 43,560 square foot बराबर 4844 वर्ग गज इजी है दोस्तों हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजे और वीडियो को शेर कीजे और सिक्ता की जानकाली है धन्यवाद कर दोस्तों